Hello friend, आप देख रहे हो हमारा चैनल Grow Books. तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए आज हम फिर से आपके लिए नई बुक लाए हैं, जिस बुक का नाम है ANewEarth. इसका मतलब Aaiye Apni Soch Se Ek Nayi Dharti Ko Janam De. इनका लेखक का नाम है Eckhart Tolle. तो चलिए बुक को आपको दो लफ्ज़ों में बताते हैं। ANewEarth में हम देखेंगे कि हमारी सारी परेशानियों की वजह क्या है और कैसे हम इन सबसे छुटकारा पा सकते हैं। इस किताब को पढ़कर आप अपनी ज़िंदगी को खुशियों से भर सकते हैं और एक नई ज़िंदगी की शुरुआत कर सकते हैं। आपके बदलने से ही इस धरती का नया जन्म होगा। यह बुक किसके लिए है? वे जो दुख से छुटकारा पाना चाहते हैं, वे जो हिंसा को रोककर समाज में शांति लाना चाहते हैं, वे जो हमेशा पास्ट या फ्यूचर के बारे में सोचते रहते हैं। अध्याय नंबर एक, अपने ईगो को छोड़कर खुद पर काबू पाना सीखिए। क्या आप भी हर वक्त परेशान रहते हैं और पुरानी बातों को बारे में सोचते हैं रहते हैं कि आप सारे दुखों की वजह जानकर उनसे छुटकारा पाना चाहते हैं? तो यह किताब सिर्फ आपके लिए ही लिखी गई है। इस किताब को पढ़कर आप जानेंगे कि कैसे ईगो की वजह से हम सभी लोग परेशान रहते हैं और कैसे हम इससे छुटकारा पा सकते हैं। हम देखेंगे कि किस तरह सभी धर्म हमें शांति से रहने का उपदेश देते हैं, पर इन धर्मों की वजह से ही हमारे समाज में अशांति फैली हुई है। इस किताब से आप जानेंगे कि आप किस तरह वर्तमान में रहकर अपने सभी परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं। इस बुक को पढ़कर आप सीखेंगे आपकी ख्वाहिशें आपके दुश्मन क्यों हैं, हिंसा की वजह क्या है, कैसे आप वर्तमान में रहकर अपनी परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं। अध्याय नंबर दो, अपने सभी दुखों की वजह खुद इंसान ही है। इंसान हमेशा से ही लालची, स्वार्थी और एक खतरनाक प्राणी रहा है। पिछले सौ साल से इंसान ने बहुत सारे बम और जहरीली गैस बनाई है, जिससे सिर्फ इंसान का ही नुकसान हुआ है। आज के इस दौर में इंसान और भी खतरनाक और लालची होते जा रहा है। इंसान का यही पागलपन उसके परेशान होने की वजह है। इंसान के इन्हीं आविष्कार की वजह से आज पूरी दुनिया में आतंक फैला हुआ है और सभी लोग डर में जी रहे हैं। हर दिन हिंसा बढ़ रही है और हम कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं। दुनिया भर की अलग-अलग धर्मों में दुख की अलग-अलग परिभाषाएं दी गई है। रामायण के एक महर्षि ने कहा, सब मोह माया है। उन्हें उनके हिसाब से ये दिमाग एक मायाजाल में भ्रमित रहता है। यही माया उनसे सारे गलत काम करवाता है। बौद्ध धर्म के गुरुओं ने बताया कि ये दुनिया दुखों से भरी पड़ती भरी पड़ी है और सभी दुखों का एक ही कारण है, इच्छा। अगर इंसान अपनी इच्छाओं को सूली पर चढ़ा दे तो उसके सारे दुख खत्म हो जाएंगे। जैन धर्म के तीर्थकारों ने दुख जैसी दूसरी भावनाओं से छुटकारा पाने के लिए इस दुनिया के सभी चीज़ों से नाता तोड़ लिया था। उन्होंने कपड़े पहनना भी छोड़ दिया था। क्रिश्चियन धर्म में पाप को परिभा परिभाषित किया गया है। उसमें कहा गया है कि इंसान होने का कर्तव्य भूलना ही सबसे बड़ा पाप है। इस्लाम इस्लाम कहता है कि एक मासूम इंसान की हत्या करना पूरी मानवता की हत्या है। सभी धर्मों ने लगभग एक ही संदेश दिए हैं। सभी धर्मों ने कहा कि ख्वाहिशें ही इंसान के सबसे बड़े दुश्मन है, लेकिन अब तक कोई भी धर्म हिंसा को रोक पाने में सक्षम नहीं हो पाया है। अध्याय नंबर तीन, हमें इस हिंसा से निपटने के लिए दूसरे नए तरीकों की ज़रूरत है। इंसान हमेशा ही हिंसा जैसी चीज़ों को देखता आ रहा है। बहुत सारे धर्म गुरुओं ने हिंसा से निपटने के लिए नए धर्म बनाए, लेकिन इससे कोई फ़ायदा नहीं हुआ। जब ये धर्म बनते थे तो ये धर्म नहीं हुआ करते थे। ये हिंसा और जातिवाद से निपटने के मूवमेंट हुआ करते थे। लेकिन आने वाले समय के साथ लोग इस मूवमेंट्स को धर्म की तरह अपनाते अपनाने लगते थे, जिससे जातिवाद और हिंसा और बढ़ जाते थे। इतिहास में बुद्ध और महावीर जैसे लोगों ने हिंसा को रोकने की बहुत कोशिश की। गौतम बुद्ध ने कहा, जियो और जीने दो। समय के साथ हम इन्हें भगवान की तरह पूजने लगे, लेकिन इनकी दी हुई शिक्षा को भूल गए। लेकिन आखिर ऐसा क्यों होता है? क्यों ये मूवमेंट्स धर्म बन जाते हैं और लोगों में हिंसा बढ़ा देते हैं? आइए इन सवालों पर गौर करते हैं। जब इन मूवमेंट्स की बाग डोर दूसरे के हाथ में आती थी तो वे इन मूवमेंट्स में कुछ ऐसी बातें लागू कर देते थे जिनका मूवमेंट से कोई लेना देना नहीं था। समय के साथ ये मूवमेंट्स अपना अर्थ खोने लगे। पुराने ज़माने के राजा या दूसरे शक्तिशाली लोग इन मूवमेंट्स को दबा देते थे, इसलिए वे इन मूवमेंट्स को शुरू करने वाले लोगों को मार देते थे और ये मूवमेंट्स वहीं बंद हो जाते थे। जैसे जैसे हम तरक्की की ओर बढ़ रहे हैं, वैसे वैसे ही हिंसा बढ़ती जा रही है। जिन धर्मों ने हमें भाईचारे से रहने का उपदेश दिया, आज उन्हीं के नाम पर दंगे हो रहे हैं। धर्म हिंसा ने निपटने में कामयाब रहा।
तो आखिर हम हिंसा से छुटकारा कैसे पाए, आइए देखते हैं। अध्याय नंबर चार, हिंसा रोकने से पहले हमें हिंसा की वजह को जानना होगा। इससे पहले आप ये सवाल पूछे कि हिंसा कैसे रोके, आपको ये सवाल पूछना चाहिए कि हिंसा क्या होती है। हिंसा की वजह है ईगो। हमारा ईगो ही हमें कभी-कभी शांति से नहीं बैठने देता। ईगो को पास्ट और फ्यूचर में रहना पसंद है। ये हमेशा बीती बातों को सोचता रहता है, ये आने वाली चीज़ों को फिक्र करता रहता है। आज हर कोई सफलता पाना चाहता है। उन्हें लगता है कि इंसान अपनी सफलता से जाना जाता है। इसी सफलता को पाने के लिए इंसान हमेशा परेशान रहता है और इसके पीछे भागता रहता है। इस तरह हम कह सकते हैं कि अगर आप परेशान हैं तो इसकी वजह है आपका ईगो, और अगर आपको अपनी परेशानी से छुटकारा पाना है तो अपने ई-, अपने ईगो से छुटकारा पाना होगा। ईगो से छुटकारा पाना कोई आसान काम नहीं है, लेकिन ईगो ही आपका दोषी है। पुरानी यादें और भविष्य की चिंताओं को लेकर चलने से ही आपकी परेशानियां बढ़ती हैं। आज अक्सर हमारा आमना सामना ऐसे लोगों से होता है जो हमेशा ही परेशान रहते हैं। अगर वो लोग अपने घमंड, ख्वाहिश और ईगो को छोड़ दे तो उनकी सारी परेशानियां ख़त्म हो जाएगी। ईगो की वजह से हमारे सोचने की क्षमता कम हो जाती है। अक्सर हम गुस्से में कुछ ऐसे काम कर बैठते हैं जिनका हमें बाद में अफसोस होता है। ऐसे इसलिए होता है क्योंकि हम अपने आप को नहीं जानते, हम अपने ही ख्यालों में उलझे रहते हैं और उसे काबू नहीं कर पाते। अध्याय नंबर पाँच, सारे दर्द और सभी परेशानियों को ढोते रहना ही ईगो का काम है। आइए इस कहानी को पढ़कर आप समझने की कोशिश करें कि ईगो किस तरह से हमें परेशान रखता है। एक बार एक अंधी बूढ़ी महिला जंगल में रास्ता भटक गई। दो साधुओं ने उस बेचारी महिला को देखा। उनमें से एक साधु ने उस बूढ़ी महिला का घर पूछा और उसे अपनी गोद में उठाकर उसके घर तक ले गया। यह बात दूसरे साधु को साधु को अच्छी नहीं लगी। इस घटना के कुछ घंटों के बाद दूसरे साधु ने कहा, आपने जो किया वो हम साधुओं को शोभा नहीं देता। तो उस पर पहले साधु ने कहा, मैंने तो उस महिला को मैंने तो उस महिला को तो कई घंटों पहले ही उतार दिया, लेकिन आप उसे अब भी उठाए हुए हैं। तो इस तरह ही ईगो आपको कभी भी वर्तमान में रहने नहीं देता। ये आपके दिमाग को हमेशा पुरानी बातों को सोचने पर मजबूर करता है, जिससे आपकी बेचैनी, उत्सुकता और परेशानी बढ़ती रहती है। ईगो से आपका दर्द और बढ़ जाता है। अगर कभी आपका किसी से झगड़ा हुआ हो तो आप उस बात को कई दिन तक याद करते रहते हैं और अपने ख्यालों में ही उस इंसान को बार-बार मारते रहते हैं। क्या इससे आपको सुकून मिलता है? नहीं, बल्कि आप और बेचैन हो जाते हैं।
इसलिए हमें कभी-कभी पुरानी बातों को याद नहीं करना चाहिए। अगर आपके साथ कुछ अच्छा नहीं हुआ तो आप उस बात को वहीं पर छोड़कर आगे बढ़ जाइए। बुरी यादों को कभी भी अपने साथ मत रखिए। अध्याय नंबर छः, अगर आप संतुष्टि पाना चाहते हैं तो आपको अपनी ज़िंदगी का असली मकसद जानना होगा। आइए इस सवाल पर गौर करें, आपकी ज़िंदगी का असली, आपका ज़िंदगी का असली मकसद क्या है? क्या आप दुनिया के सबसे अमीर आदमी बनना चाहते हैं? इसका मतलब आप चाहते हैं कि आपसे अमीर कोई ना हो। आप सबसे अमीर रहने के लिए हमेशा ही परेशान रहेंगे और दूसरों से कंपटीशन करते रहेंगे। क्या आप समाज के लिए कुछ अच्छा करना चाहते हैं? इसका मतलब कि आप समाज में अपनी पहचान बनाना चाहते हैं। आप अपने आप को दिखाना चाहते हैं कि आप औरों से अच्छे हैं। क्या आप एक खुशहाल परिवार पाना चाहते हैं? ज़रूरी नहीं है कि आपका परिवार आपके हिसाब से ही हो और आपकी बातों को माने। घर में झगड़े होते रहते हैं जो कि आपकी परेशानी की वजह बन सकती है। तो इन सबसे एक बात साफ है कि अगर आप कुछ हासिल करना चाहते हैं तो वो ना मिलने पर आपको तकलीफ ज़रूर होगी और उसे पाने के लिए आप हमेशा मेहनत करते रहेंगे और हमेशा परेशान रहेंगे। इसलिए आपको बाहरी ज़रूरतों को छोड़कर अंदर की ज़रूरतों के बारे में सोचना चाहिए। हम सभी की बाहरी ज़रूरतें भले ही अलग-अलग हो, पर अंदर की ज़रूरतें एक जैसी ही है। हम सभी खुश रहना चाहते हैं और सुकून से अपनी ज़िंदगी बिताना चाहते हैं। अंदर की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए हमें ईगो के जाल में उलझना छोड़, उलझना छो-, छोड़ना होगा। आपको ये जानना होगा कि सोच में होने और होश में होने में बहुत अंतर है। अगर आप होश में हैं तो आप वर्तमान में रहेंगे, लेकिन अगर आप सोच में हैं तो आप या तो भविष्य के बारे में सोच रहे हैं या भूत के बारे में। अध्याय नंबर सात, आपके पास जो भी है आप उसे स्वीकार कीजिए और इस पल का पूरा आनंद उठाइए। हर कोई चाहता है कि वो रोज़ की परेशानियों को किसी बक्से में बंद करके ताला लग, ताला मार दे, लेकिन सिर्फ कुछ लोग ही ऐसा कर पाते हैं। आइए देखिए कि आप किस तरह अपनी इन परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं। सबसे पहले तो आपको वर्तमान में रहना सीखना होगा। अगर आप वर्तमान में रहते हैं तो आप अपने आप ही खुश रहेंगे। वर्तमान में रहने का मतलब है आपके पास जो कुछ भी है उसे स्वीकार कीजिए। अगर आप हमेशा किसी चीज़ की शिकायत करते रहेंगे तो आप हमेशा ही कुछ ना कुछ पाने के लिए परेशान रहेंगे और वर्तमान में नहीं जी पाएंगे। आपको जिस भी चीज़ में खुशी मिलती है आप वो कीजिए, भले ही भले ही वो दूसरों के हिसाब से मज़ेदार न हो। आप अपने आप को हर माहौल का आनंद लेने के लायक बनाइए जिससे आप हमेशा खुश रह सकें। लेकिन फिर भी अगर आप जो कर रहे हैं उसमें आपको खुशी नहीं मिल रही है तो आप वो काम छोड़ दीजिए।
आप हमेशा अपने आप को होश में रखिए। चिंता होना आम बात है। आप बस उस चिंता को बगल में रखकर वर्तमान पर फोकस कीजिए। आप जितना ज़्यादा वर्तमान में रहेंगे, आपके स्वीकार करने की क्षमता उतनी ही बढ़ेगी। कुल मिलाकर आज की इस भागदौड़ भरी ज़िंदगी में हम इतने उलझे हुए हैं कि हम अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए गलत रास्तों को अपना रहे हैं। इसलिए आज दुनिया में हिंसा बढ़ रही है। इन सभी की शुरुआत ईगो से ही होती है। हमारा ईगो हमें हमेशा दूसरों से बेहतर बनने की उत्सुकता रखती है। इसलिए ये ज़रूरी है कि हम अपने ईगो से छुटकारा पाएँ।